हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. चलिए आज देखते हैं graph of polynomial. Polynomial का ग्राफ कैसे बनाएंगे। जैसे हमारे पास एक linear polynomial है f x is equal to two x minus five, okay. हम लोगों को इसका ग्राफ बनाना है तो कैसे बनाएंगे, चलिए समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग लेंगे putting y is equal to two x minus five, okay. उसके बाद अब हम x का वैल्यू पुट करेंगे, x is equal to zero put करते हैं, जिसमें कि y is equal to आपका माइनस फाइव आया, ओके, गेटिंग इट। उसके बाद x equal to one put करेंगे तो y equal to जो वैल्यू आएगा माइनस थ्री आएगा। इस तरीके से आपको क्या करना है, एक टेबल बना लेना है। ये वाला टेबल बनाने के बाद क्या करना है आपको, ग्राफ पेपर पे क्या करना है, इस तरीके से आपको x coordinate and y coordinate, x axis and y axis आपको बनाना है। ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ओके। अब यहाँ पर क्या करना है, ये जो पॉइंट है यहाँ पे ज़ीरो जो ओरिजिन कहलाता है, ठीक है, ये वाला पॉइंट आपका ओरिजिन कहलाता है, ओरिजिन, ओके। तो इसमें क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से हम लोगों को टेन पॉइंट्स काउंट करना है। टेन पॉइंट्स काउंट करेंगे वो वन हो जाएगा एक्स एक्सिस पे, फिर आपका यहाँ पर, अ, फिर एक्स एक्सिस पे टू हो जाएगा, फिर टेन, वन के बाद टेन पॉइंट्स काउंट करेंगे। तो इस तरीके से x axis and y axis दोनों लेंगे। ये पॉजिटिव है, ये वाला पॉजिटिव होगा, ये डाउनवर्ड नेगेटिव है, ये आपका लेफ्ट साइड फिर नेगेटिव है एक्स एक्सिस का। इस तरीके से हम लोगों को लेना है पॉइंट्स। तो अब जो भी पॉइंट्स है एक्स इक्वल टू ज़ीरो पे देखेंगे, वाई इक्वल टू हमारा क्या है, माइनस फाइव है। अब एक्स इक्वल टू वन पे, एक्स इक्वल टू वन पे देखते हैं, वाई का वैल्यू जो है यहाँ पे आपका थ्री आ रहा है, यहाँ पे ये वाला पॉइंट है ना। इस, इस, इस तरीके से जो है हम इस सभी पॉइंट्स को क्या करेंगे, मिला देंगे इस तरीके से straight line से, है ना। तो इस तरीके से जो है आपका ग्राफ मिलेगा जो कि एक्स एक्सिस को थ्री पर जो है आपका क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है। तो इसका अगर कोऑर्डिनेट पूछेंगे, कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका जिस पॉइंट पे आपका एक्स एक्सिस को ये इंटरसेक्ट कर रहा है वो आपका कोऑर्डिनेट हो जाएगा थ्री थ्री ज़ीरो, है ना। एक्स कोऑर्डिनेट थ्री हो गया, वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो हो गया, है ना। तो इस तरीके से जो है आपका इस पॉइंट पे थ्री ज़ीरो पॉइंट पे जो है एक्स एक्सिस पे जो है आपका ये, अम, ग्राफ जो है, इंटरसेक्ट कर रहा है, ये, ये straight line जो है आपका इंटरसेक्ट कर रहा है एक्स एक्सिस को थ्री ज़ीरो पे, है ना। चलिए इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।